Withering का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Withering का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो adjective के रूप में जो चीज़ विदर हो रही होती है उसको Withering कह सकते हैं, और विदर होने का जो काम होता है यानी किसी चीज़ का अपक्षय, तिरस्कारपूर्ण, विध्वंसकारी, अवज्ञापूर्ण या तिरस्कार भरी कोई चीज़ होती है तो उसको हम Withering कह सकते हैं। इसके अलावा विदर का ही प्रेजेंट पार्टिसिपल यानी कि आईएनजी फॉर्म भी होती है Withering, और विदर का अर्थ होता है मुरझाना, मुरझा देना, सूख जाना, नष्ट हो जाना, निस्तेज होना या ताजगी खोना। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि उसने तिरस्कारपूर्ण ढंग से उसे देखा तो आप कहेंगे she gave him a withering look, she gave him a withering look. या अगर आप ये कहना चाहें कि पुरानी जो वैल्यूज़ थी वो समाज से नष्ट हो रही हैं या समाज से खो रही हैं तो आप कहेंगे the old values are withering away in a new society, the old values are withering away in a new society.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।